कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आंसु बाहाने से क्या फाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आंसु बाहाने से क्या फाइदा मैं तो मंदिर गया पुजा आरती की पुजा करते हुए एक ख्याला गया कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं फिर पुजा करने से भी क्या फाइदा कभी प्यासे ओ पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा मैं तो सत संग गया गुरु बाणी सुनी गुरु बाणी को सुन कर खया ला गया जनमानों का लेके दयाना करी फिर मानों कहलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा मैंने दाने किया मैंने जब तब किया दाने करते हुए ये खयाला गया कभी भूंखे को बोजन की लाया नहीं कभी भूंखे जन की लाया नहीं दाने लाकों का करने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा गंगा नहां ने हर दार का सी गया गंगा नहां ते ही मन में खयाला गया तुम को दोया तन को दोया मगर मन को दोया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आंसु पाने से क्या फाइदा मैंनी बेद पड़े मैंने सास्त्र पड़े सास्त पढ़ते हुए ये खयाला गया मैंने ग्यान किसी को बाटा ही नहीं मैंने ग्याने किसी को बाटा नहीं फिर ग्यानी कहलाने से क्या पाये था कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाधी अमरत पिलाने से क्या पाये था कभी गिरते हुए को उठाया नहीं वक्त आशु बहाने से क्या पाये था माता पिता के ही चरणों में चारो धाम है आजा आजा यही मुख्ति का धाम है पिता माता की सेवा तन्मन से करो फिर तिर्थों में जाने से क्या पाये था कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या पाये था कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आशु बहाने से क्या पाये था